hlo friends, आपका स्वागत है हमारे चैनल physics with pragya में। तो आप देख सकते हैं आज का हमने जो टॉपिक लिया है वो लिया है chemistry का। chemistry में आप टॉपिक देख सकते हैं, टॉपिक है आपका namereaction. क्या होती है namereaction, और आज की जो हमने namereaction ली है वो कोल्बे अभिक्रिया ली है। कौन सी ली है? कोल्बे अभिक्रिया। क्या होती है कोल्बे अभिक्रिया, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। ठीक है, तो बात करें कोल्बे अभिक्रिया के बारे में, तो वह अभिक्रिया कैसी अभिक्रिया जिसमें फिनॉक्साइड, वह अभिक्रिया जिसमें फिनॉक्साइड की क्रिया क्षार की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड गैस से कराएं। ऐसी अभिक्रिया जिसमें फिनॉक्साइड की क्रिया, फिनॉक्साइड को क्षार की उपस्थिति में कार्बन डाई गैस से इसकी क्रिया कराएं तो क्या बनता है आपका, सैलिसिलिक एसिड बनता है, सैलिसिलेट बनता है तथा सांद्र HCl की उपस्थिति में क्रिया कराने पर सैलिसिलिक अम्ल में बदल जाता है और इसी अभिक्रिया को हम कोल्बे अभिक्रिया कहते हैं। ठीक है, वह अभिक्रिया जिसमें फिनॉक्साइड को क्षार की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड गैस के साथ मिलाकर गर्म करने पर सोडियम सैलिसिलेट बनता है और जब हम इस सोडियम सैलिसिलेट को हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी HCl सांद्र HCl के साथ गर्म करते हैं तो क्या होता है, सैलिसिलिक अम्ल में बदल जाता है और इसी अभिक्रिया को कोल्बे अभिक्रिया कहा जाता है। एक बार फिर से देख लीजिए, ऐसी रिएक्शन जिसमें फिनॉक्साइड को हम क्षार की उपस्थिति में उसकी क्रिया हम कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 gas से मिलाकर अगर हम गर्म करें तो सोडियम सैलिसिलेट बनता है तथा सांद्र HCl की उपस्थिति में, सांद्र HCl की उपस्थिति में क्रिया कराने पर सोडियम सैलिसिलेट क्या होता है, सैलिसिलिक अम्ल में बदल जाता है। इसी अभिक्रिया को क्या कहते हैं, कोल्बे अभिक्रिया कहते हैं। ठीक है, तो ये बात हुई ऑल ओवर इसकी थ्योरी के बारे में। अब हम बात करें कि इसकी रिएक्शन कैसे होती है तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लेंगे बेंजीन रिंग। बेंजीन रिंग में हम लगाएंगे थ्री ओ एन ए। ठीक है, ये बन गया आपका सोडियम फिनॉक्साइड। ठीक है, बेंजीन रिंग है ओ, उसमें लगा है ओ एन ए। ठीक, प्लस हमने क्या लिया, carbon dioxide gas C O two ली। ठीक, कार्बन डाइऑक्साइड गैस की उपस्थिति में जब हम क्रिया कराएंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ओ ओ एन ए, क्योंकि सी ओ टू में दो ओ हैं तो क्या होगा, सी ओ ओ एन ए। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ओ एच समूह, पहले एन ए को नीचे एन ए जो लगेगा वो दूसरे वाले में लग जाएगा सी ओ ओ एन ए और ऊपर लग जाएगा ओ एच समूह, क्योंकि अभी benzene ring, simple benzene ring का फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स, लेकिन यहाँ पे जो ओ एन ए लगा है फर्स्ट वाले में देखिए आप सोडियम फिनॉक्साइड में ओ एन ए लगा है तो एक हाइड्रोजन कम हुआ, यहाँ पे जब दो जगह पे लगेगा तो क्या होगा, दो हाइड्रोजन कम हो जाएंगे, तो एक हाइड्रोजन निकल के क्या होगा, ओ एच समूह आपका बना लेगा। लेकिन अब हमने सी ओ टू की उपस्थिति में कराई, अब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की उपस्थिति में कराएंगे तो ये बना था आपका सोडियम सैलिसिलेट, और सोडियम सैलिसिलेट को जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी सांद्र एच सी एल की उपस्थिति में कराएंगे तो क्या बनेगा, सैलिसिलिक अम्ल बनेगा। क्या बनेगा, सैलिसिलिक अम्ल बनेगा, और H C L N A से क्रिया करके क्या बना लेगा, सोडियम क्लोराइड बना लेगा, और ये वाला एच जुड़ जाएगा सी ओ H के साथ, ठीक है। तो ये आपका बना सैलिसिलिक अम्ल। तो भाई अगर आपको कोल्बे अभिक्रिया अच्छे से समझ में वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।